सबसे पहले नेम क्लॉज की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। नेम क्लॉज में देखिए क्या कहता है सर, नेम क्लॉज क्या होगा? The last word of the name must within word of limited और प्राइवेट लिमिटेड। यानी नेम क्लॉज का मतलब है कि जो नाम आप रखोगे ना उसके वर्ड के लास्ट में आप प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड वर्ड तो लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि आप रजिस्ट्रेशन किसमें करवा रहे हो, कंपनी के अंदर करवा रहे हो। समझ आ रही है बात आप? इसके आगे कहता है as per section 4 subsection 2 the company can be register within the name which is option of the central government undesirable. मतलब कि जो कंपनी ने नाम को, no company can be registered, company ऐसा नाम चुन ही नहीं सकती जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि भैया ये लोगों के लिए मतलब गुमराह कर सकता है लोगों को, ऐसा नाम नहीं हो सकता। If name is identical with the closely the name, closely का मतलब उसके जैसा भी हुआ, जैसे एसबीआई है तो एसबीआई आपको पता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, कई बार आपने कर दिया क्या एस डबल बी आई और सिंबल वगैरह सब बनाए तो लोग तो धोखे में आ जाएगा उस सिचुएशन में, ठीक है। ऑफ एन एग्जिस्टिंग कंपनी के आसपास भी मिलता जुलता नहीं होना चाहिए। It may be deem to be undesirable, central government उसको बोल देगी भैया नेम को बदल दो। इट शुड नॉट इंक्लूड, नाम के आगे कभी cooperative, bank, banking, insurance, investment, इन शब्दों का इस्तेमाल नहीं करोगे। इंडिया या फिर आपका स्टेट का नाम, तो क्योंकि इंडिया नाम लग जाता है तो उससे लगता है जैसे कि भारत पे था तो उन्होंने परमिशन लिया था स्पेशल, भारत पे से लगता है सरकारी कंपनी, मैं भी सोच रहा था तो सरकारी कंपनी आगे भारत पे नाम रखा है, लेकिन वो एक प्राइवेट कंपनी था, ठीक है ना। तो नेम क्लॉज के अंदर सबसे पहले नाम के आगे प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड वर्ड लगाना है। उसके बाद नाम आपका अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए, और क्या लिखोगे इसके आगे ये शब्द नहीं लगा सकते। सर चलिए नाम क्लॉज को क्या रिक्वायरमेंट है एज पर, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, चलिए एज पर सेक्शन 12(3 में क्या क्या रिक्वायरमेंट है आपका। कहता है पेंट और affix the name outside the registered office and outside every place where carried on the business. यानी आप बोर्ड वगैरह लगा लो नाम का, नाम आपका चुन लिया गया तो आपको बोर्ड वगैरह लगाना है। आगे क्या कहता है, get its name, address, its registered office, corporate identification number. जो नाम होगा ना उसके नीचे, जैसे कई बार आप देखोगे ना किसी बिजनेस में नाम लिखा हुआ है एक्स वाई जेड और नीचे जीएसटी नंबर भी लिखा होता है, आप चेक करना कभी जाके, जीएसटी नंबर बोर्ड के नीचे लिखना मैंडेटरी कर दिया, पता तो चले भैया तुम फ्रॉड में हो या नहीं हो। तो ऐसा ही जब कंपनी हो गई ना तो कंपनी के अंदर एक सिन नंबर मिलता है, कंपनी आइडेंटिफिकेशन नंबर, वो नंबर आपको डालना है। कहता है corporate identification number along with the telephone number, fax number और ईमेल, वेबसाइट एड्रेस प्रिंट होना चाहिए। सारी चीजें जो बोर्ड बनाओगे उसके ऊपर या लेटर हेड पर जो भी है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। अगर ये काम नहीं करते हो तो आपके साथ क्या जुर्माना लगाया जाएगा, यानी पेनल्टी डिफॉल्ट के केस में। कहता है if there is any default compliances इन the lead of fine, आपको हजार रुपए प्रतिदिन के हिसाब से फाइन लगेगा जब तक आप डिफॉल्ट होंगे। मान लो छह महीने से आप डिफॉल्ट हो रहे तो, तो हर दिन के हजार रुपए फाइन जोड़ लिए लेंगे। किस पे लगेगा सर? कंपनी के ऊपर, और every officer of the company who default in till date, यानी एक कंपनी के ऊपर फाइन लगेगा। और मान लेते हैं पाँच मेंबर है, सीए है, सीएस है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, इन सभी को भी पता था यार कंपनी का नाम तो गलत चल रहा है, उन सब के ऊपर भी हजार हजार का फाइन लगेगा, यानी सिर्फ कंपनी के ऊपर नहीं। लेकिन लॉ ने बोला चलो ठीक है, इतना मुश्किल नहीं बनाते, एक लाख रुपए से ज्यादा फाइन नहीं हो सकता। अगर मान लो कोई बोलता है सर हम दस साल से नाम नहीं बदले तो ऐसे तो करोड़ों रुपए हो जाएँगे फाइन। तो बोला भैया ज्यादा नहीं होगा, मैक्सिमम कितना है? एक लाख। कितना है? एक लाख रुपए का फाइन है डिफॉल्ट के केस में, ठीक है। चलिए सर, हमने क्या देखा, कंपनी नाम को कैसे रखना है, हमारा प्राइवेट लिमिटेड होना चाहिए, इसके बाद अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए, अब कुछ नाम के आगे फिक्स नहीं होना चाहिए, नाम प्रिंटेड वगैरह सारी चीजें होनी चाहिए, और डिफॉल्ट हो गए तो आपका ये रहेगा। अब इसको ऑल्टर करने का, alteration of the name clause section तेरह दो, जो क्लॉजेस गिवन है वो सेक्शन चार में गिवन है, ऑल्टरेशन सेक्शन तेरह के अंदर गिवन है। क्या कहता है इसके अंदर? <coughs> कहता है the name of the company can be change any time, कभी भी चेंज हो सकता है। कैसे? बाय पासिंग स्पेशल रेजोल्यूशन, मतलब स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर दो, एसआर। मैंने पहले भी डिस्कस किया एसआर क्या होता है, जब ज्यादा 75% लोग बोलते हैं ठीक है। At the general meeting, general meeting क्या, लोगों को बिठाओ और बातें कर लो। आप लोगों से अगर मैं बातें कर रहा हूं, आप सब बैठे हुए, तो जनरल मीटिंग हो गई भाई। इसके बाद ऑफ द कंपनी में and getting the approval of central government, और सेंट्रल गवर्नमेंट का भी अप्रूवल लेना है पहले पॉइंट में, इन राइटिंग में। ऐसा नहीं कि सेंट्रल गवर्नमेंट फोन पे बात कर ले, बोला हाँ कर लो। सेंट्रल गवर्नमेंट कौन है? जो हमारा सीजी है, यानी आरओसी से भी सबसे ऊपर जो होता है कंपनी लॉ बोर्ड होता है, वो होता है हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट, जो कि हमारा एमसीए था ना, वही हमारा माना जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट, उनसे परमिशन लेना होगा। तो नाम चेंज कर सकते हो, जी हाँ कर सकते हैं। क्या करना है आपको, एक तो एसआर पास करना है और सेंट्रल गवर्नमेंट से रिटर्न में लेटर लिखना है। इसके बाद क्या करना है sir, change the name which आपका merely involve इन the deletion करना है, एडिशन करना है, प्राइवेट लगाना है, कुछ भी लगाना है, वो नेम चेंज कर दीजिए आप। नेम चेंज करने के बाद इन द ओपिनियन ऑफ, अगर फिर भी सेंट्रल गवर्नमेंट को लगा कि भैया ये टू नियरली है, यानी ये डिजायरेबल नहीं लग रहा, तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकता है आपको registered, it may be direct, यानी ऑर्डर दे सकता है। किसको दे सकता है? Direct company to change name and company shall change name the new name. यानी आपने नाम तो चुन लिया, सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन भी ले लिया, परमिशन किस बात के लिए थे कि नेम बदल रहे हैं, उसके बाद आपने नाम बदल लिया, नाम बदलने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट को बोल लगता है कि अरे फिर इसने गलत नाम रख लिया इसने, तो फिर वो आपको ऑर्डर दे सकता है कि भैया अपने नाम को क्या कर दो चेंज और नए नाम को रखो, और ये आपको तीन महीने के अंदर नाम सोच के बदलवा लो इसे, नहीं तो आपके ऊपर फाइन लग जाएगा। For issue of such direction, जिस दिन से सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि भैया ये नाम गलत है, उस दिन के बाद से अपने नाम को आपको तीन महीने के अंदर सुधार लेना है। After the adopting the ordinary resolution, और अब जो नाम चेंज करोगे अब आपको रेजोल्यूशन ओ आर पास करना पड़ेगा। देखो सबसे पहले खुद चेंज कर रहे थे तो एस आर, सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला भैया नाम चेंज कर, अब शेयर होल्डर को बोलेंगे यार नाम चेंज कर दे, शेयर होल्डर ने मना कर, कर दिया कि भाई नाम मत चेंज कर, तो कंपनी फंसेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट बोलेगा भाई तेरे को क्या बोला था, तू क्या पूछ रहा है शेयर होल्डर से, तो उस सिचुएशन में बोला गया ओ आर पास कर देना। ओ आर मतलब इक्यावन परसेंट लोग मान जाएँगे तो नाम चेंज कर दोगे। और जनरली एस आर ज्यादा लोगों को मनवाने के लिए होता है, सेवेंटी फाइव परसेंट, मैं लिख देता हूं, एस आर जो होता है वो सेवेंटी फाइव परसेंट के लिए और ओ आर ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन इक्यावन परसेंट के लिए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जब ऑर्डर देगा तो कौन सा रेजोल्यूशन पास करना है सर? ऑर्डिनरी। सब में केस स्टडी आएँगे आपके ये। Ordinary resolution for the purpose where the company change name, obtain the new name, it shall be within a period of fifteen day. फिर पंद्रह दिन के बाद डेट ऑफ सच चेंज, जिस दिन चेंज किया, notice change to the registrar, registrar को दे देना है कि भैया हमने नाम चेंज कर लिया है, along with the order of central government. <clears throat> यानी सर कहानी एक बार समझा दो। सबसे पहले अगर आपको नाम चेंज करना है तो सबसे पहले आप क्या पास कर लो, एसआर पास कर लो सर। एसआर पास कर लिया और आप सीजी सेंट्रल गवर्नमेंट से रिटर्न में रिटर्न में परमिशन ले लो, ठीक है जी नाम चेंज कर गया। लेकिन आपका अगर नेम अनडिजायरेबल निकला फिर सेंट्रल गवर्नमेंट आपके पास आ जाएगा और सेंट्रल गवर्नमेंट आपको क्या कर देगा सर, ऑर्डर दे देगा। क्या ऑर्डर देगा सर? फिर से नाम चेंज कर दो और आपको टाइम दे रहे हैं, कितने दिन दिए थे? तीन महीने, हाँ थ्री मंथ। थ्री मंथ के अंदर अपने नाम को बदल लो नहीं तो दिक्कत होगी। अब आपको फिर से पूछना होगा किससे, शेयर होल्डर से। कौन सा पास करना पड़ेगा? ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। अब आप पंद्रह दिन के अंदर क्या करना है, आपको ये सारे डॉक्यूमेंट जमा करवा देना है इंक्लूडिंग सीजी का ऑर्डर। हो गया चेंज। ये पूरा प्रोसीजर आपको लिखना होगा, दस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, ठीक है।